चलें जी, इस, इस लेक्चर के अंदर हम मैप्स बनाते हैं। मैप्स कैसे बनाएंगे, मतलब ये कि एक पूरा प्रॉपर ग्लोबल मैप है, उसको कलर करना, बेस मैप उसका लेके आना और उसके ऊपर डिफरेंट किस्म का डेटा को विजुअलाइज करवाना। इट्स वेरी ईजी, लेकिन आज हम थोड़ी सी डिफरेंट टेक्निक्स को यूज़ करेंगे यूजिंग चैट जीपीटी और यूजिंग पोई डॉट कॉम या एल एल एम्स को यूज़ करके मैप्स बनाना सीखेंगे या गिटहब को पायलट को। तो आप मेरे साथ हैं, लेट्स स्टार्ट। यहाँ पे आपके सामने ये स्क्रीन नज़र आ रही है। अगर आप प्लॉटली के अंदर जाएं तो वहाँ पे आपके पास मैप्स का एक, अ, अ, जो है वो सेक्शन आता है plotly python के अंदर, और ये डिफरेंट किस्म के मैप्स उन्होंने बना के दिखाए हैं और वो उनको बनाने के बाद आपको डिफरेंट कोड्स भी देते हैं यहाँ पे। तो आप किसी एक पे भी क्लिक करें, फॉर एग्जांपल ये वाला मैप बॉक्स है तो आप वो भी यहाँ पे शो कर सकते हैं, ठीक है। And the codes are always there, यानी कि यहाँ पे ये कोड दिया हुआ है कि आप किस तरीके से अपना मैप जो है वो बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ये वाला कॉपी करूं कोड, यहाँ पे जाते हैं और यहीं पे एक मैं और अपने पास नई फाइल बना लेता हूँ plotly python के अंदर zero five underscore geo maps dot I P Y N B, इसको मैं बनाता हूँ। तो मैं यहाँ पे कहता हूँ geo maps in python, यहाँ पे मैं कोड पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ से कर्नल साहब जैसे एज यूजुअल हम सेलेक्ट करते हैं वो कर लिए। अब आप देखेंगे कि सेम वही चीज़, डेटा हमने इंपोर्ट कर लिया, पहले लाइब्रेरी इंपोर्ट की, फिर हमने डेटा इंपोर्ट कर लिया। जो मेन चीज़ है ना, हमने जियो जेस-, जेसॉन फाइल जो है ना वो यहाँ से निकालनी है, यानी कि पी एक्स डॉट डेटा और election underscore geo JSON file. तो इससे क्या होगा, आप बेसिकली अपना जियो जेसॉन के फाइल को प्रिंट कर सकते हैं and then it will work perfectly. Let's see, इसको मैं रन करता हूँ तो ये हमारे पास इसकी जियो जेसॉन फाइल है। जेसॉन फाइल क्या होती है, जिसके अंदर डेटा हमारे पास सेव होता है। तो अगर आप गौर करें, आप जब भी कोई चीज़ बनाने लगते हैं तो आपके पास उसका डिफरेंट किस्म के डेटा होना चाहिए कि कितने डिस्ट्रिक्ट हैं और कौन-कौन सी चीज़ें हैं। अब इसके बाद प्लॉट बनाने के लिए आप सिंपली ये वाला कोड यहाँ से उठा के मैं इसको पेस्ट करता हूँ, then I will show you कि ये प्लॉट कैसे बनाएगा। ये चेक करें, हम जो फिगर बनाएंगे ना, P X dot, P X dot लिखने के बाद आपके पास कई ऑप्शंस आती हैं। उसमें से एक ऑप्शन ये है कि आप क्लोरोप्लेथ मैक बॉक्स, अ, मैप बॉक्स बनाते हैं। ये बेसिकली एक टाइप ऑफ प्लॉट है, मैपिंग जिसको बोलते हैं, और प्लॉटली के अंदर है। डी एफ हमारा डेटा है, ये जो डेटा हमने यहाँ से डाउनलोड किया था that is election का डेटा जो प्लॉटली से हमने फेच किया है। और उसके बाद हमारे पास जियो जेसॉन की फाइल जो है वो हमने दे दी यहाँ पे। जियो जेसॉन क्या होता है, ये बेसिकली आपका बेस मैप होता है यूजुअली, तो इसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। और ये बताया कि किस डिस्ट्रिक्ट का मैप है, ये उसका कोड है, जिस डिस्ट्रिक्ट का मैप है। कलर उसका कौन सा रखना है वो हमने यहाँ पे बता दिया, मतलब ये कि डेटा के अंदर से अगर मैं डेटा को यहाँ पे प्रिंट करूँ डी एफ डॉट हेड करके, you can have a look के डेटा क्या है।
ये हमारे पास डेटा है, अगर आप गौर करें, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट नेम यहाँ पे आ गया, ठीक है, फिर यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट किस्म की उसकी डेटा के पॉइंट्स आ रहे हैं, ठीक है, और ये नाम है बेसिकली उनके, टोटल वोट किसके कितने हैं, विनर कौन है, रिजल्ट किसका आया है और डिस्ट्रिक्ट आईडी क्या आती। तो बेसिकली ये इलेक्शन का डेटा है, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है, नाम ऑफ कैंडिडेट मतलब तीन लोग आपस में खड़े हुए थे और टोटल कितने वोट पड़े, विनर कौन है उस एरिया का और रिजल्ट क्या शो कर रहा है। सो जियो जेसॉन क्या करता है बेसिकली वो हमें एक डेटा देता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो जियो जेसॉन का पहला फीचर हमने किया है वो ये वाला है, district equal to this one. ये सिर्फ पहली स्ट्रिंग हमने पेस्ट की है। अगर हम चाहें तो इसका दूसरा भी कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम चाहें तो इसका तीसरा भी यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट जो है उसकी प्रॉपर्टीज़ को यहाँ पे लिख सकते हैं। सो बेसिकली जो जियो जेसॉन है पूरे का पूरा, ये एक डेटा सेट है फ्रॉम फीचर्स, यानी कि ये वाली जो फाइल है अगर मैं इसे प्रिंट करूं simply like this, let's see, तो ये इस तरीके से हमारे पास आ रहा है, टाइप, फीचर, फीचर कलेक्शन और हर एक चीज़ के कोऑर्डिनेट। कोऑर्डिनेट क्या होते हैं आपको पता है, जब हम मैप पे जाते हैं मैप पे आपके कोऑर्डिनेट्स होते हैं और वो कोऑर्डिनेट्स बताते हैं कि किस लोकेशन पे आप जा रहे हैं। तो बेसिकली ये एक बेस मैप आपको देता है। बेस मैप क्या होता है मैं आपको दिखाता हूँ। अगर आप यहाँ पे जाएं, बेस मैप ऑफ पाकिस्तान अगर मैं लिखूं तो यूजुअली मेरे पास कुछ इस तरीके से मैप आएगा जिस पे कोई कलर नहीं हुआ, कोई चीज़ प्लॉट नहीं हुई, लेकिन वो एक वाइट कलर का मेरे पास मैप है। This is called base map. और ये जियो जेसॉन फाइल के अंदर कोऑर्डिनेट्स होते हैं जो बेस मैप को बनाते हैं। And this is a kind of file जो जियो जेसॉन बता रही है कि फलां जगह पे जाके हमारी फाइल बनानी है, ठीक है। तो आप जियो जेसॉन को एक बेस मैप फाइल कंसिडर करते हैं जिसपे डिफरेंट किस्म के कोऑर्डिनेट्स दिए हैं। और अब अगर आप गौर करें हमारे पास इलेक्शन जियो जेसॉन के जो फाइल है ना हमारे पास, उसके सारे के सारे ये वाले कोऑर्डिनेट्स हैं। वो किस पे डिपेंड कर रहे हैं, हर डिस्ट्रिक्ट का अलग अलग कोऑर्डिनेट है और उस कोऑर्डिनेट्स की बेस पे हम मैप बनाएंगे। इसीलिए मैं डीएफ फाइल जो है वो इंपोर्ट की जिसके अंदर ये सारा डेटा मौजूद है, ठीक है। हमने क्या किया है, हमने जियो जेसॉन फाइल जो है उसको यहाँ पे ले लिया और फिर बाद में कलर बता दिया किसकी बेस पे करना है। लोकेशंस मतलब ये कि लोकेशन क्या है, हम कहते हैं डिस्ट्रिक्ट की बेस पे लोकेशन कर दो। फिर फीचर आईडी की क्या है, प्रॉपर्टीज ऑफ डिस्ट्रिक्ट, यानी कि जो हमने यहाँ पे जियो जेसॉन फाइल के अंदर प्रॉपर्टीज ली थी ना, दिस वन, वो यहाँ पे हम प्रिंट कर रहे हैं। यानी कि जेसॉन फाइल की जो फीचर आईडी की है वो हमारे पास प्रॉपर्टीज आ गई हैं। देन सेंटर हमारा क्या है, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड हमने सेंटर बता देना, वो बेसिकली सारे डिस्ट्रिक्ट का जो सेंटर होगा वो बताएंगे। इससे क्या होगा, हमारा प्लॉट सेंटर में रहेगा। फिर हमने मैप बॉक्स स्टाइल बताना है और जूम, जूम बताना है कि कितना करना है। Then we can also do some kind of margin on that. अगर मैं इसको यहाँ पे रन करूँ तो ये हमारे पास प्लॉट जो है बन रहा है अभी, it will take a bit of time, yes here.
तो अगर आप गौर करें ये बहुत ही स्लो बना है, और बिलीव मी आप अपना, अगर आपके पास छोटा पीसी है तो, अ, छोटे पीसी से मुराद है अगर आपका पीसी स्पीड से नहीं चलता तो प्लीज़ आप ना बनाइएगा। अगर आप चेक करें, मैं इसको जूम आउट करता हूँ तो ये मेरे पास पूरे का पूरा बेस मैप है और उसके ऊपर यहाँ पे जाके, ठीक है, यहाँ पे मेरे पास ये वाला एक जगह है जहाँ पे इलेक्शन हुए हैं, ठीक है, तो उसके ऊपर ये सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट की बेस पे हमने कलर कर दिया। अगर आप गौर करें तो ये कलर किस बेस पे हुआ है, तो मैं आपको दोबारा से लेके चलता हूँ ऊपर। कलर हमने किया था इस एक बेस पे, ठीक है, बर्जीरॉन की बेस पे या बर्गिरॉन की बेस पे। जॉली की बेस पे अगर कलर करें कि जॉली को जितने वोट पड़े हैं उसकी बेस पे अगर कलर करें, मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ, it will take some time, और ये चेक करें जॉली की बे-, जॉली को जितने वोट पड़े हैं, पड़े हैं वो आ गए। तो हम यहाँ पे बेसिकली अगर आप चेक करें, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, यहाँ पे हमारे पास ये इसका साइज़ है और ये मैप हमारे पास बन रहा है। तो ये बेसिकली हमें जो चीज़ बता रही है दिस इज़ सेइंग कि जॉली को इस डिस्ट्रिक्ट में इतने पड़े हैं, डिस्ट्रिक्ट का नाम और जॉली आ रहा है लिखा, ठीक है। So this is how you can have an idea कि हमारे पास वोट्स जो हैं वो कितने पड़े हैं जॉली को। अगर आप फर्स्ट कैंडिडेट जिसका नाम मेरे लिए मुश्किल हो रहा है, कोई फ्रेंच नेम लग रहा है, कोडेर रहे, कोदेर रहे, जो भी है, खैर उसकी बेस पे करते हैं, the plot will come a little bit later, लेकिन ये प्लॉट आपके पास आ जाता है। सो यूजुअली थ्योरी ये है कि आपके पास कोऑर्डिनेट्स होने ज़रूरी हैं, आपके पास या सिटी के नेम होने ज़रूरी हैं, या आपके पास डिफरेंट किस्म का डेटा सेट होना ज़रूरी है जहाँ पे बेसिकली आपके नाम, डिस्ट्रिक्ट के नाम दिए हों, and then you can create a plot based on that, ठीक है। अब सिंपली यहाँ पे, अ, आपको ये प्लॉट नज़र आ रहा है, और अगर आप चाहें तो ये इस मैप बॉक्स स्टाइल की जो विजुअलाइजेशन है उसे चेंज भी कर सकते हैं, then you can also, uh, can change this plot type. अगर मैं इसको 5 करता हूँ जूम को और इसको दोबारा से मैं रन करता हूँ, so you can have an idea कि हमारे पास काफ़ी जूम आउट होके प्लॉट आ रहा है। और अगर मैं इसको करता हूँ 15 तो यू विल सी कि हमारे पास जूम्ड इन प्लॉट आएगा, if I am not wrong, let's see. और मैंने ज़्यादा ही इसको जूम इन कर दिया, वो ज़्यादा ही जूम इन हो गया, यस, बहुत ज़्यादा जूम इन हो गया था। And now you can see कि प्लॉट हमारे पास पीछे है। So we have to find a sweet spot. Usually क्या होता है, इस प्लॉट के लिए लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड आपको चाहिए, ठीक है, जो मैंने आपको बताया, और आप बेसिकली फीचर आईडी कीज़ आपको चाहिए होती हैं, ठीक है। जेसॉन फाइल के बगैर भी प्लॉट बन जाता है, you just need to give the name, ठीक है जी। तो ये आपके सामने, अ, हाजिर है आपका जो प्लॉट है basically based on the data set जो आपको मैंने अभी बताया। And then there are many other plots जो आप बना सकते हैं। मैं आपको एक और प्लॉट यहाँ पे मैपिंग का बना के दिखाता हूँ, लेट्स सी। अब चलते हैं हम यहाँ पे पोए डॉट कॉम के ऊपर, और यहाँ पे मैं कहता हूँ I want to create a तो भी हमारे पास एक प्लॉट बन रहा है, सिंपल। तो आपने सिर्फ कंट्री बताना है, डेटा को बताना है और लोकेशन कंट्री के नेम से होगी, टाइटल हमने ये दे दिया, ठीक है। तो ये हमारे पास कलर्ड आ गया। लेकिन हम यहाँ पे जैसे कलर को यूज़ करते हैं, colour is equal to population comma, ये फिर हमें बेसिकली यहाँ पे कलर बार दे के बताता है कि किसकी पॉपुलेशन कितनी है। और अगर आप गौर करें यहाँ पे पॉपुलेशन वाइज हमारे पास डेटाबेस आ रहा है, ठीक है। So this is how you can have an idea कि यार पॉपुलेशन किस तरीके से चल रही है। एंड बहुत आसान है, क्लोरो नहीं अब मैं कहूँगा, चोरोप्लेथ या कोरोपैथ आप कह सकते हैं, ठीक है, डिफरेंट प्रोनाउंसिएशन है इसकी। तो कंट्री की बेस पे कंट्री के नाम और कोई भी डेटा हो। अब आप सोचें आपके पास अगर पॉपुलेशन का डेटा नहीं है, आपके पास डेटा है से for example GDP per capita का, तो आप उसको भी तो प्लॉट कर सकते हैं ना बहुत आसानी से। फॉर एग्जांपल हमारे पास जो डेटा सेट हमने लिया था, यानी ये तो सिटीज़ का डेटा है, ये नहीं प्लॉट करेंगे हम, कंट्री का करते हैं क्योंकि ग्लोबल मैप है हमारे पास। तो हम कोई ऑनलाइन कंट्री का डेटा सेट देखते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे जाता हूँ जी गूगल डेटा सर्च, इस पे जाने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ COVID nineteen case by country, COVID nineteen world wide case, मैंने वो निकाल लिया, केस नहीं केस, और यहाँ से ये डेटा मैंने ले लिया केगल से ही। लेट्स सी ये डेटा सेट कैसा है, और इसके कॉलम देखूंगा, अगर यहाँ पे कंट्रीज़ हुए तो मैं इस डेटा को लूँगा। ऑब्वियसली जी कंट्रीज़ हैं हमारे पास, कंट्री डिटेल्स हैं, और यहाँ पे हमारे पास डेट भी आ रही है, इसको एनिमेट भी कर सकते हैं by the way if we want. और यहाँ पे इन्होंने पहले ही मैप बना के दिया हुआ अगर आप गौर करें, but we can have an idea. चौदह एम बी की डाउनलोड नोटबुक है, इसको डाउनलोड करते हैं। थोड़ा सा टाइम लेगी ये क्योंकि ज़ाहिर बात है जो आ, मैं लाइव स्ट्रीम भी कर रहा होता हूँ तो डेटा जो है मेरे पास उसकी स्पीड कम हो जाती है, मेरे पास जो प्लान होता है। सो होपफुली ये डाउनलोड हो जाएगी अभी। It's already downloaded. मैं डाउनलोड से इसे उठा के पाइथन Data Science के अंदर, प्लॉटली के अंदर, ये डेटा के अंदर, और इसको मैं अनजिप करता हूँ पहले, एक्सट्रैक्ट here, ये होगी अनजिप, ये मेरे पास सी एस वी में आ गई और इसको मैं रीनेम कर लेता हूँ कोविड स्लैश डेटा करके, ठीक है। तो ये मेरे पास जी फाइल आ गई है अब जो मैंने अभी डाउनलोड की है, कोविड स्लैश डेटा और सी एस वी फाइल है। इसको मैं जी अब रन करता हूँ और इसके ऊपर मैप बनाने की हम कोशिश करते हैं। Let's make a COVID nineteen map. सबसे पहले तो हमने क्या करना है, डेटा को रीड करना है। उससे भी पहले इंपोर्ट लाइब्रेरीज हमने पहले भी किया, I am just doing it again. Import pandas as P D, import, import plotly dot express as P X. ये दो हमने कर ली हैं, बाकी मैं इसलिए नहीं कर रहा। Uh, if we need we will do that, but not now. Import the data, इसको मैं कह देता हूँ D F is equal to P D dot read C S V और इसके अंदर जाके data slash dot forward slash data, data के अंदर है जी कोविड डेटा। तो इसको सी एस वी को मैंने सेव कर लिया है यहाँ पे और इसको देखते हैं अब हेड करके। ये बहुत बड़ा डेटा सेट है, चौ-, चौदह एम बी का अच्छा खासा डेटा सेट, डेटा सेट है। अगर इसको देखें तो पाँच रोज़ और सड़सठ कॉलम है, सिक्सटी सेवन कॉलम्स हैं। ये चेक करें, ये मेरे पास सिक्सटी सेवन कॉलम्स हैं और ये डॉट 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 आ रहा है, इस वजह से सारे कॉलम्स मेरे पास नहीं आ रहे। तो अगर मैं इसको करना चाहूँ डॉट टी, यस, तो ये कॉलम्स हैं मेरे पास, ऑब्वियसली अभी भी नहीं आ रहे। तो इसको हम करने के लिए मैक्सिमम ऑप्शन को ओके कर सकते हैं, but for now I would say set maximum option यहीं पे कर लेते हैं, set max column print option, okay. तो यस, अ, इस तरीके से हमारे पास आ जाएंगे सारे के सारे कॉलम्स होपफुली। अच्छा, हेड पहले कर लिया, उसको बाद में किया। ये हो गया हमारे पास सेट। यहाँ पे इसको मैं पेस्ट करता हूँ डी एफ डॉट हेड करके, एंड here we go. तो ये हमारे पास जी सड़सठ कॉलम है जो इस तरीके से हमारे पास आ रहे हैं, आप चेक करें, ठीक है। तो अगर आप गौर करें तो हमारे पास बेसिकली जो डेटा है अफगानिस्तान के हमारे पास डेटा है और ये डेट वाइज चल रहा है, ठीक है। तो अगर आप गौर करें हमारे पास टाइम सीरीज़ का डेटा है बेसिकली, और यहाँ पे ये टोटल जो डेटा है वो कुछ इस तरीके से हमारे पास जा रहा होगा, which is kind of, uh, a lot of data I would say. तो अगर मैं सिर्फ और सिर्फ डी एफ के अंदर, uh, डेट जो है dot unique values या वैल्यू काउंट देखूं, it will be a huge dates data set. Check करें, ठीक है। तो 20 के पास इतनी है, 254, 255, 246, हर एक का अपना डेटा है, यानी कि ये कितनी दफ़ा एक डेट आ रही है। So this is one thing. The other thing is, अगर मैं यहाँ पे लोकेशन की बेस पे करूँ, लोकेशन, तो हमारे पास कुछ इस तरीके से आ रही है। अर्जेंटीना की हमारे पास इतनी वैल्यूज़ हैं, मैक्सिको की इतनी, अफगानिस्तान की इतनी और बाकी कंट्रीज़ की इतनी, ठीक है। सो हम क्या करते हैं, हम बेसिकली टोटल डेथ्स जो है ना, टोटल डेथ्स ये चेक करते हैं कितनी है, बल्कि न्यू केसेस की बात, टोटल केसेस की बात करते हैं, टोटल डेथ रहने देते हैं, एम इतना सैड क्यों करना हमने एनालिसिस। टोटल केसेस अगर हमारे पास देखे जाएं तो कुछ इस तरीके से चल रहा है और यूनिक वैल्यूज़ हमारे पास बढ़ती जा रही हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, कोई एक स्पेसिफिक डेट पे टोटल केसेस का हम आ, जो है वो मीन ले सकते हैं, ठीक है। हर कंट्री वाइज हम मीन ले लेते हैं। सो मैं यहाँ पे कहता हूँ लेट्स ग्रुप या let's take an average of किस चीज़ की लेनी है, total cases by country, by country name, country name ही है, by location, by location using group by function and create a new df. So हम क्या करेंगे बेसिकली, हम उस टोटल केसेस की बेस पे उसका डेटा को चेंज कर लेंगे। फॉर एग्जांपल हम लोकेशन की बेस पे ग्रुप बाय करेंगे, टोटल केस का मीन ले लेंगे और उसको रीसेट इंडेक्स करते हैं। लेट्स सी अगर ये काम करता है, वरना we will use another technique obviously. तो ये हमारे पास टोटल केसेस आ गए हैं जी हर कंट्री की बेस पे। अब हमारे पास जो सिनेरियो है प्लॉट का वो यही वाला लगेगा जो यहाँ पे है, ये वाला। तो मैं इसी तरीके से इसको कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी करके मैं यहाँ पे ले आता हूँ, यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ। हमें पता है कि हमारा डेटा सेट जो है वो है total D F total cases. मैं यहाँ पे इसको लिख देता हूँ D F total cases. Location है जी हमारी, लोकेशंस ही हैं। अगर आप गौर करें तो ये है लोकेशन वाला कॉलम, लोकेशन, और लोकेशन मोड हमारा है कंट्री नेम। कलर मैंने कर दिया है, इसको कर देते हैं जी total cases, total underscore cases. Hopefully ये अब हमें टोटल केसेस बाय कंट्री, I am hopeful कि ये हमारा मैप बन जाएगा, अगर ना बना वी विल सी। लो जनाब, तो हमारे पास कंट्री बेस पे पूरे का पूरा मैप बन चुका है और ये मैंने सिंपल आपको डेटा सेट लेके उसको मीन करके फिर आगे दिखाया। तो अगर आप न्यू केसेस को मीन ले लेंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके से हर कंट्री की आ जाएंगी। और अगर आप गौर करें पूरे का पूरा मैप भरा हुआ है, यानी कि हमारे पास डेटा हर कंट्री का मौजूद है और उसकी बेस पे हमारे पास जो है वो प्लॉट बन गया। लेकिन अगर आप यहाँ पे गौर करें हमारे पास जो कलर स्केल है ना, इसकी रेंज जो है वो बहुत हैवी किस्म की आ रही है। 250 मिलियन केसेस हैं टोटल केसेस, क्योंकि हमने एवरेज ली है, तो ये बहुत बड़ा नंबर हो गया। बट वी विल सी कि हमने रेंज कैसे चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम कलर की रेंज भी बता सकते हैं। सो दैट्स अनदर थिंग जो हम करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, otherwise it's up to us. और बेसिकली आप इस तरीके से पूरे का पूरा जो कलर है, पॉपुलेशन है, इसकी बेस पे पूरा प्लॉट बना सकते हैं and then it would be easier for you. अगर मैं यहाँ पे इसको बनाना चाहूँ, फॉर एग्जांपल मैं इसी को उठाता हूँ, कॉपी करता हूँ, बल्कि यहीं पे मैं इसको राइट क्लिक करके को पायलट में जाके स्टार्ट कोड करके मैं कहता हूँ, अ, add a color range between 0 to for example 5 बल्कि 50,000। So let's see colour range अगर वो ऐड करता है यहाँ से, वरना हम, अ, जो है वो, अ, पोए डॉट कॉम से भी पूछ सकते हैं, जीपीटी से भी पूछ सकते हैं, otherwise we have to, uh, read the documentation. So either way कोई भी चीज़ याद करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ये लगता है कि आपको कुछ चीज़ें याद करने की ज़रूरत है, I don't think so you need to remember everything, क्योंकि कोडिंग के अंदर सब कुछ याद रखना नहीं चाहिए। सो लेट्स सी, अब आपने कलर चेंज किया, फ़ौरन से कलर चेंज हो गए वहाँ पे। अब आपको समझ आ रही है कि सबसे ज़्यादा केसेस कहाँ पे हैं और सबसे कम कहाँ पे हैं, ठीक है। मीन्स टू से कि पचास हज़ार तक। अगर मैं इसको 500,000 करूँ, मैं इसको रन करूँ, नाउ यू विल सी कि ये 500,000 तक आ गया कलर रेंज। अगर मैं इसको 500,000 से आगे ले जाऊँ, यानी कि 5 मिलियन कर दूँ, तो ये हमारे पास आ गया। अब आपको पता चल रहा है कि हाईएस्ट कहाँ पे है जी, रशिया के अंदर है, चाइना के अंदर है, ऑब्वियसली चाइना के अंदर थे, इंडिया के अंदर हैं 26 मिलियन के करीब, फिर यहाँ पे आ गए, ठीक है। और आपको पता है कि यहाँ पे डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर अच्छे खासे केसेस थे, इटली के अंदर काफ़ी थे, आपको पता होगा 9.34 मिलियन केसेस हैं, ठीक है। तो हम अगर एक रेंज 5 मिलियन के रखें तो इतने हैं। अगर मैं इसी को 10 मिलियन कर दूं तो आप चेक करें अभी भी जो येलो कलर वाले हैं वो हाईली इफेक्टेड हैं। यूनाइटेड स्टेट्स भी है, आप चेक करें, और यहाँ पे ब्राज़ील भी अंदर भी हैं और ये बाकी कंट्रीज़ भी हैं। So this is how you can create a, क्या बोलते हैं उसे, डेटा सेट। अब मैं एक छोटी सी, छोटा सा पंगा इसमें लेने लगा हूँ, होपफुली ये काम आएगा। अगर चल पड़ा तो क्या ही बात है, ना चला तो I don't know what to do.
तो मैं यहाँ पे एनिमेशन फ्रेम ऐड करना चाहता हूँ, ठीक है। और ज़ाहिर बात है क्योंकि मैंने यहाँ पे जो डेटा सेट बनाया था वो सिर्फ और सिर्फ हमने टोटल केसेस लिए और उनकी बेस पे कर लिया था, but I want to group that by say for example date की बेस पे अगर हम करें, हम्म, डेट की बेस पे मुश्किल हो जाना है, so it's hard to manage. लेकिन अगर डी एफ डॉट हेड के ऊपर ये काम करें, यस डी एफ के ऊपर ये काम करते हैं और मैं एनिमेशन प्लॉट बनाने की कोशिश करता हूँ, अगर बन गया, डी एफ के ऊपर ही काम करते हैं, एनिमेशन फ्रेम को मैंने डेट बोल दिया, लेट्स सी हमारे पास कोई एनिमेशन आती है या नहीं आती। And I know this is very heavy task और usually it will take a lot of time. Let's see, मैं इसको प्रिंट करता हूँ, प्ले करता हूँ, लें जी डेट्स चलना स्टार्ट हो गई हैं। और ज़ाहिर बात है जब डेटा स्टार्ट हुआ था तो आपके पास ये एनिमेशन प्लॉट बन के आ रहा है। गौर करें जी, मैं कुछ नहीं कर रहा, मैंने प्ले कर दिया बटन, सारे का सारा डेटा मुझे ईयर वाइज नहीं डेट वाइज मिल रहा है, ये चेक करें। तो अगर मैं इसको थोड़ा सा फास्ट पेस पे कर दूंगा तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि किस तरीके से ये डेट चेंज हो रही है और किस तरीके से मेरे पास एनिमेशन प्लॉट बन के आ रहा है। और बिलीव मी, अगर आप इसको सही तरीके से यूज़ करना सीख जाए ना इस टेक्निक को, you will see a big change. मैं आपको एक तरीका दिखाता हूँ, मैं इसको फास्ट पेस पे ले जाता हूँ, ये देखिएगा कलर चेंज होते। This is how you can create an animation map. कोई मुश्किल नहीं है यार, ये ले, ये ले, आपको पता लग रहा है बाकायदा कि कहाँ पे कब चेंजेस आई हैं। अगर आप गौर करें इसी एक प्लॉट की बेस पे मैं बता सकता हूँ कब कितनी चेंजेस थी। तो 2020 का डेटा है, मार्च में सबसे पहले केस कहाँ पे स्टार्ट हुआ, चेक कीजिएगा, ये, ये यहाँ से केस स्टार्ट हुआ। ऑब्वियसली चाइना था, 45 केसेस थे, वहाँ से लोग उड़ के गए फिनलैंड, फिर गए जर्मनी, फिर गए स्पेन, और अभी कहीं पे और शो नहीं हुआ। तो आप स्टोरी बना सकते हैं इससे, देखें। फिर आपके पास जी आ गए ऑस्ट्रेलिया के अंदर केसेस, यूएसए के अंदर केसेस, केसेस बढ़ने लग गए। रशिया के अंदर पहला केस कब आया था? हियर आप देख सकते हैं कि रशिया के अंदर केस 2 फरवरी 2020 को आया। And now you can have an idea. Check कीजिएगा, जब वो यूएस के अंदर सबसे पहले केस ज़्यादा बढ़ने स्टार्ट हुए थे, देखिए ना पर्पल हो रही हैं, पर्पल होते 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 फिर कनाडा होने लग गया पर्पल, ब्राज़ील होने लग गया, ये आपके पास इंडिया के अंदर केस बढ़ने स्टार्ट हो गए, चाइना ने कंट्रोल कर लिया या वैसे ही वो बताना नहीं शुरू किया उन्होंने, एंड देन येलो पे यानी कि 10 मिलियन तक केस चले गए थे, ठीक है। सो इस तरीके से आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से केस बढ़ रहे थे। ऑब्वियसली आपको एक चीज़ का अंदाज़ा रखना है कि cases are actually directly proportional to, to what? Population. Exactly जितनी पॉपुलेशन होगी उतने केसेस होंगे। सो, अगर मैं न्यू केसेस की बात करूं, सो सिर्फ न्यू केसेस को अगर हम प्लॉट करें on a map with animated plot, यहाँ पे मैं न्यू केसेस लिखता हूँ, New cases, control enter, and it will show me an animation very soon, क्योंकि मेरा स्पीडी सिस्टम है, सो आई नो। अब मैं इसको खुद से चेज करता हूँ, देखिएगा न्यू केसेस इतने नहीं बने हमारे पास क्योंकि हमारा स्केल बड़ा है, इस वजह से मैं इसको टेन थाउजेंड पे ले आता हूँ, बल्कि हंड्रेड थाउजेंड पे, एक लाख पे, एक लाख पे मैं ले आई हूँ अपना स्केल। अब देखते हैं जहाँ पे येलो होगा, ये देखें जी न्यू केसेस बढ़ रहे हैं, कम हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं, कम हो रहे हैं। सो ये जो चीज़ जल रही है, बुझ रही है, दिस शोज न्यू केसेस, ठीक है। This is how you can have an idea. इसको मैं और कम कर देता हूँ कि दस हज़ार न्यू केसेस कब आए थे, तो उसकी बेस पे हमारे पास प्लॉट बनेगा। And now you, you have narrow down the window. दस हज़ार न्यू केसेस कब आए, तो ये मैक्सिमम येलो जब कलर होता है वो दस हज़ार का है। ये आपके पास कलर बार भी आ रही है by the way. And here you can animate this plot as well. Very easy यार, सिंपल, मक्खन मलाई की तरह ये चीज़ें चलती हैं, but it's up to you if you want to, uh, work on this. लेकिन एनिमेशन ग्रुप अगर हम करें, एनिमेशन ग्रुप, और इसके अंदर मैं कर देता हूँ कॉन्टिनेंट। था हमारे पास कॉन्टिनेंट या नहीं? लेट्स सी हमारे पास जो डेटा था क्या क्या था उसके अंदर। कोविड नाइन्टीन का डेटा है, लोकेशन है, कॉन्टिनेंट है, तो मैं इसको कॉन्टिनेंट कर देता हूँ, एंटर। मेरे सिस्टम के तो धुएँ निकल रहे हैं, but on the other side I am really enjoying this thing. अब आप गौर कीजिएगा, तो ये कॉन्टिनेंट वाइज भी आप एनिमेट इसे कर सकते हैं, लेकिन ग्रुप की बात है ना कि ग्रुप कौन सा कब एनिमेट करता है। It's not about the data now, but I mean you have your freedom to do that. अब आप अपनी मर्जी पे इसका फ्रेम जो है वो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। And this is how you can actually play this video. और एनिमेशन आहिस्ता आहिस्ता चलेगी, जब आपके ज़्यादा टाइम है तो इसको स्पीड अप कर देंगे आप लाइक दिस, तो आप इसको रिकॉर्ड कर सकते हैं। और नीचे आपकी डेट्स आ रही हैं। एक ये भी हो सकता है कि पूरे महीने के वाइज आप ग्रुप वाइज कर लें, यानी कि हर महीने के डेटा को आप ग्रुप वाइज कर लें based on the monthly values, तो आप उसको फिर चेक कर लें, बजाय इसके यहाँ पे चेंज हो, हर पूरे साल का डेटा है ना ये, बल्कि दो हज़ार तेईस तक का डेटा है, तो आप हर साल का दो हज़ार तेईस तक के डेटा को एनिमेट कर सकते हैं। And then comes your assignment, animate this graph using monthly data, convert the data into monthly data and then animate the plot. Save it as AVI and MP4 file or GIF. This is your assignment.
ये आपकी असाइनमेंट है और इसी के साथ आज का लेक्चर जो है उसे मैं ख़त्म करता हूँ, क्योंकि ज़ाहिर बात है आपको चीज़ें काफ़ी सिखाने वाली हैं और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आपको एक दफ़ा बताना कि यार आप बहुत कुछ कर सकते हो using these kind of smart skills, जो लोगों को लगता है कि बहुत हैवी हैं, लेकिन आपको भी पता है यार ये कितने लाइंस ऑफ कोड है, दो। अगर इसको एक लाइन में कहूँ तो वो भी आ सकता है, लेकिन मेन चीज़ ये है कि आपको डेटा के बेसिक्स पता हो, फ्रेम्स का पता हो, फ्रेम क्या होते हैं, and then you can do these kind of stuff. ठीक है जी, आपको आज का लेक्चर ये वाला कैसा लगा आपने वीडियो में ज़रूर, अ, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। सेकेंडली, अपना सिस्टम ख़राब नहीं कर लेना आपने, पहले छोटा सा प्लॉट बना के देखें, अगर वो बनता है प्लॉटली सही से काम करिए, देन इट्स गुड। ये चौदह एम बी वाला डेटा जो मैं अभी गिटहब पे भी पुश कर दूंगा, आपने प्लीज़ उस पर तब प्लॉट बनाने अगर आपका सिस्टम अच्छा है। अगर सिस्टम स्लो है तो इससे क्या होगा, आपका सिस्टम बाँ बाँ करने लग जाएगा, यानी कि मतलब रोने लग जाएगा कि बहुत हैवी डेटा आ गया। तो इस वजह से पहले इन चीज़ों को मद्देनज़र रखें, फिर आगे काम कीजिएगा। आई नो कि these kind of plots are really good to see, लेकिन on the other side good to see side पे चला जाता है अगर आपका सिस्टम ही ख़राब हो गया तो। सो बिलीव मी कि आप अगर सोलह जी बी या बत्तीस जी बी की रैम रखते हैं, आपका processor core I five, core I three, core I seven इनमें से कोई है और आपके पास एस एस डी लगी हुई है, then try this, otherwise don't try this at home. Otherwise क्या होगा, आपका सिस्टम जो है वो ख़राब होने के चांसेस हैं, and I don't take that जिम्मेदारी। लेकिन डरना भी नहीं है, छोटे प्लॉट से बना के देखें, अगर वो बन रहा है तो बड़ा आहिस्ता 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 उसकी तरफ मूव करें। इसी के साथ ये वाला लेक्चर जो मैं इसे स्टॉप करता हूँ। आपको एनिमेशन प्लॉट कैसा लगा आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है।